Top Best Video recording के लिए smartphone अगर आप देख रहे हो जाए अगर आपको photos के लिए like smart phone चाहिए है अगर आपका बज़र 8000 wa 2000 के बज़री में इक camera smartphone स conservatives कर रहे हो ये video में specially आपके ले करूँ तो बात करते हैं see the number 5 की number 5 की बात करूँ number 5 पर यार मैने रख्णाYes Services Galaxy M02 को तो सबसे पहले इस price range में मुझे बहुत ऐसे बंदे मैसी करते हैं जिनको Samsung का ही smartphone चाहिए होता है अगर आप भी उनमें से आता हो तो आपके लिए perfectly हो सकता है Samsung Galaxy M02 ठीक है अगर मैं smartphone की बात करूँ तो सबसे पहले इसकी build quality बहुत अगर आपके हाथ से phone गिर भी जाता तो यह कराब नहीं होने वाला तूटने नहीं वाला आप long time पेड़े यूज़ कर सकते हो तो Samsung के phones की खासत की बात करूँ आपको जो battery life इस price range में बहुत अगरा देखने को मिल जाता है जादे समय खराब नहीं करूँगा बात कर लेते सीधा main specification की तो यह डिस्प्ले की बात करूँ इसमें आपको 6.5 inch की PLS LCD देखने को मिल जाते है प्रसेसर की बात करूँ 28 nanometer technology एक साथ आपको core core processor देखने को मिल जागा battery की बात को 5000 damage की battery मिल जाते है camera की बात करूँ आपको dual camera देखने को मिल जागा selfie की बात को 5 megapixel के साथ selfie मिल जागे storage की बात करूँ यह दो विड में देखने को मिलता है 2GB RAM के साथ and 3GB RAM के साथ प्लस आपको 32GB storage देखने को मिल जाती है price की बात को 7200 के budget range में Samsung Galaxy M02 देखने को मिल जाएगा तो यार main specification में आपको बता दिया Samsung Galaxy M02 के तो यार अगर आपने smartphone के और जा सकते हो अगर आपको एक non-channel smartphone चाहिए आपके लिए perfect deal हो सकता है आप इस smartphone के और जा सकते हो आगे बात कर लेता है number 4 की number 4 की बात करूँ number 4 पर यार मैंने रखाया Redmi 9A को तो यार अगर आप Redmi लवर हो आपके लिए ये smartphone perfect हो सकता है अगर आपका budget 8000 है ज्यादा समय खराब नहीं करते हैं बात कर लेता है main specification की थोड़ा से deeply बता देता हूँ आपको पता चल जाएगा कि आपको smartphone में क्या देखने को मिलेगा तो display की बात करूँ आपको 6.53 inch HD plus display देखने को मिल जाते है प्रसाइसर की बातों को मीडेक हीलो G25 देखने को मिल जाता है storage की बात करूँ आपको 2GB RAM मिल जाते है प्लस 32GB storage प्लस आप expandable भी कर सकते हो बैटरी की बात करूँ आपको 5000 mAh की बैटरी मिल जाती प्लस 10W का fast charger camera की बातों को 3GB Excel के साथ camera देखने को मिल जाता है selfie की बातों को 5GB Excel के साथ selfie देखने को मिल जाते है प्राइस की बात करूँ इसका प्राइस आपको 7,000 किसे लेकर 8,000 के budget range में Redmi 9A देखने को मिल जाएगा तो यार main specification मैंने आपको बता दिया Redmi 9A के अगर आप इस smartphone के आउर जाना जातों भई आप इस smartphone के आउर भी जा सकतों इसके color अगर आप प्यारे देखने को मिलते हैं तो भई अगर आप Redmi लवरो आपके लिए ये smartphone perfect deal हो सकता है अब यहाँ के बात कर लेते है number 3 की number 3 की बात को रहे number 3 पर यार मैंने रख्या Realme C11 को तो सबसे पहले भई मैं आपको ये चीज़ बता देना चाता हूँ अगर आपको color design वगरा matter करते हैं आपके लिए बहुत ही ज़्यादा सही चीज़ होने वाली है Realme C11 because इसके color हो गया, इसका design हो गया बहुत ही ज़्यादा तगरा अगर आपको design and color गरा matter करते हैं आपके लिए perfect deal होने वाला है Realme C11 तो बात कर लेते हैं इसके specification के, इसके specification भी आपको बहुत ही ज़्यादा तगरे देखने को मिल जाता है आपने gaming दरनी है, आप normally easily जो है वो कर सकता आपको कोड़ भी problem issue नहीं आने वाला battery की बात आपको 5000 damage की battery मिल जाती है, प्लस आपको 10 watt का fast charger देखने को मिल जाता है camera की बात करूं, आपको dual camera मिल जाता है 30 megapixel प्लस 2 megapixel के साथ, selfie की बात करूं आपको 5 megapixel selfie देखने को मिल जाता है, storage की बात करूं, यह दो बड़ में देखने को मिल जाता है, 2 GB storage के साथ एंड 3 GB storage के साथ है RAM के साथ, sorry, प्लस आपको 32 GB storage देखने को मिल जाता है, प्राइस की बात करूं, आपको 7500 के budget से लेकर 8200 के price range तक भी पहुन सकता है, Realme C11 तो आप देख लेना, अगर आपके budget में set better आप जा सकते हो, Realme C11 के और, तो यहर main specification में आपको बता जी है, Realme C11 के, तो अगर आप इस smartphone के और जाना जाते हो, आप जा सकते हो, color, design, look wise भी बहुत ही ज़्यादा सही है smartphone, उसके साथ specification भी आपको तगडे देखने को मिल जाता है अगर आपको 60 refresh के साथ इसके display देखने को मिल जाती है, उसके साथ आपको मिल जाता है, जो की gaming processor अगर आप हार्ड को गेमिंग वगयरा भी करना जाते हो, आप easily normally कर सकते हो, इसका camera वगयरा भी आपको सही मिल जाता है, तो आप देख लेना, अगर आपके budget range में set better आप इसके देखने को मिल जाता है, specification के according पूरा loaded processor की बात करो, इसमें आपको mid attack Helio G35 देखने को मिल जाता है, जो की 12 nanometer technology के साथ, बेस जागर आप हार्ड कोर gaming करना जाते हो, आप easily normally इसमें भी कर सकते हो, आपको कोई भी problem issue नहीं आने वाला, storage की बात को 3 GB RAM मिल जाती है, प्लस 32 GB storage, camera की triple camera मिल जाता, 30 megapixel, plus 2 megapixel, plus 2 megapixel, selfie की बात को 5 megapixel की selfie मिल जाते है, price की बात को इसका budget यह, आपको 7500 के budget से लेकर, आपको ये 8200 के budget range में, Poco C3 देखने को मिल जाएगा, तो बही, main specification में आपको बता दिया, Poco C3 कि अगर आप इस smartphone के और जाना जाते हो, आप easily normally जा सकते हो, आपको मैंने रखा Infinix Smart 4 Plus को, तो ऐसा बिलकुल भी नहीं है कि यह number one पर है, तो बहुत ही ज्यादा तगड़ा है, यह वैसे ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला, जो मैंने आपको पहले phone बता है, वो भी अपनी जगा बहुत ही ज्यादा सही है, मैंने यह number wise ऐसे नहीं रखा कि number one पर है तो यह डिस्प्ले की बात करूए है, इसमें आपको 6.82 एच्टी प्लस दिस्प्ले देखने को मिल जाते है, प्रोसेसर की बात करूँ हूँ, इसमें आपको मीडियाटक हीलो 825 देखने को मिल जाता है, जो की 12 नानोमेटर टेक्नॉलिजी के साथ बेस्ट है, स्टोरेज की इसमें आपको 3GB RAM मिल जाते है, प्रोसे साथ बात करूँ, आपको 7000 से लेकि 8000 के बले रेंज में, इंफिनिक स्मार्ट 4 प्लस देखने को मिल जाएगा, तो यहार में आपको इतनी चीज बता दिना चाता हूँ, अगर आपका बचले 6000 है, 7000 है या 8000 है, इस प्राइस रें में आपको camera तगरा नहीं देखने को मिलने वाला एंड जो परसासर है वो भी आपको जो आवरेज देखने को मिलेगा उसके बाद आपको Super AMLO display बिल्कु भी नहीं देखने को मिलेगे ठीकाई IPS LCD वर्गारा देखने को मिल जाते इस price range में 12 इस बजले में मैंने आपको बता दिया कि किया मिलीगा क्या नहीं देखने को मिलेगा तो आप देख लेना अगर मेरा बजट हो था आफ चाहर बजट हो था साथ से आठ जार तो मैं जाता रियमनी C11 के यह दोनों स्मार्टफोन ट्रस्टेड ब्रैंड है टॉप ब्रैंड में से आते हैं लोगों का ट्रस्ट बना हुआ अगर आप भी जाना जाते हो लिंक मैंने बायों में दिया हूँ है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में साओरी दिया हूँ है आप चाओर कर लेना तो से बहुत रहा हूँ ठीक है तो मिलते नेक्स्ट वीडियो में वीडियो के साथ या थिंक्यू क्निए बना हूँ है क्पाओर आपक्स काओब अड़ा हूँ क्षब बना भागर याँ पाफ़ा हूँ है झाल झाल